दिवाली दोजर तैस इस दिन मनाई जाएगी दिवपावली जाने सुम मुहरत पूजा विदी और इसका महत दिवाली का तेवार कातिक माह की अमवस्य तिथी को मनाया जाता है लोग इस तेवार को पांच दिनों तक मनाते हैं और इससे बहुत कुछ सिखने को मिलता है इस धन की देवी प्रिथी पर आती है और अपने भगतों को सुक समरिदी का वर्दान देती है इस साल दिवाली 12 नहुंबर को मनाई जाएगी दिपावली रोस्नी और दीपों का तेवार है दिपावली के दिन माल अच्मी की पूजा का विधान है दिपावली सनातन धर्म के मनाते हैं हिंदू पंचांग की अनुसर दिवाली का तेवार कार्तिक माह की अमवास्या तिथी को मनाया जाता है इस साल दिवाली 12 नहुंबर 2013 को मनाई जाने वाली है इस सूप दिन का इंतजार लोग बेसर्वी के साथ करते हैं अमवास्या तिथी समापन 13 नहुंबर आपके जो दिपावली सुम नूरत अमवास्या तिथी परारम 12 नहुंबर को 2 बज कर 44 बजे से परारम होकर दो फर 2 बज कर 44 मिनट से सुरू होगा और अमवास्या तिथी समापन 13 नहुंबर 2 बज कर 56 मिनट तक समापन होगा लच्मी पूजन का समय 12 नौंबर साम 5 बज़कर 19 मिनट से साम 7 बज़कर 19 मिनट तक रहेगा दिपावली पूजा विधी दिपावली की पूजा मुहुरत देखकर करें घर की सफाई करें मंदिर को दीपों और फूलों से सजाए मा लच्मी के साथ गनेश जी की परतीमा अस्थापित करें फूल और अच्छत से गनेश और लच्मी जी की पूजा करें रोली चन्नन का तिलक लगाएं फूलों की माला अरपित करें सफिर मिठाई का भोग लगाएं घी का दिपक जलाएं आर्ती से पूजा का समापन करें दिपावली का महत्व दिपावली को रोसनी का तेवार माना जाता है साथी या पर्व अंधकार पर परकास की विजे का परतिक है लोग इस तेवार को पांच दिनों तक मनाते हैं और इससे बहुत कुछ सिखने को मिलता है इस सुब दिन पर माल अच्मी की पूजा भक्ती और समर्पन के साथ की जाती है एसी मानियता है कि इस दिन धन की देवी पेथवी पर आती है और अपने भक्तों को सुख समरिद्धी का वर्दान देती है या हिंदुओं के बड़े तेवारों में से एक है जिसे लोग दिपक जला कर मनाते हैं इसके अलावा परिवारों दोस्तों के बीच उपहर बाटते हैं बता दें दिया जलाना अच्छाई पवितरता और सोभाई का परतिन दीत्व करता है तो आप दिपावली का सुब तिथी और सुब मुरत जान चुके होई हैं तो आप अपने दोस्तों को भी एक वीडियो अवेश्च शेयर करें जो दिपावली का सुब मुरत और विधी और आपके सही तिथी को पूजा लश्मी जी की पूजा कर सके ठैंक यूँ